जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि टैंग चैन अपने असली रूप में वापस आ गया है और अब वो टैंग शैंग को अपनी कहानी बताना शुरू करते हैं। बहुत समय पहले मैं स्लॉटर सिटी में आया था और वहाँ मैंने गॉड ऑफ़ ईविल टेस्ट को एक्सेप्ट किया था। असल में इस दुनिया में ईविल के दो गॉड हैं। एक है सुरा गॉड, जो कि किलिंग के इंचार्ज हैं। दूसरे हैं डेमन लॉर्ड, जो कि ईविल डिजायर्स के इंचार्ज हैं। ये दोनों एक दूसरे के दुश्मन हैं और ये दोनों एक दूसरे को काउंटर बैलेंस भी करते हैं। टैंग चैन ने सुरा गॉड का टेस्ट एक्सेप्ट किया था और एक एक करके सारे टेस्ट पार किए थे, लेकिन एक टेस्ट के दौरान जब वो बैट से लड़ रहे थे तो वो बहुत ज़्यादा थक गए थे और तभी फिर अचानक वहाँ एक काला धुआँ आने लगा और उनकी सोल पावरफुल डिजायर से चारों तरफ़ से घिर गई। उनकी body blood nine headed bat king की होस्ट बन गई और फिर finally Tang Chan slaughter king में ट्रांसफॉर्म हो गए। टैंग शैन ये सुनकर हैरान हो जाता है और पूछता है कि क्या आपका फिर अभी एक टेस्ट पार नहीं हुआ है? टैंग चैन हाँ कहता है और बताता है कि वो अच्छे से समझ गया है। डेमन लॉर्ड नहीं चाहता है कि सुरा गॉड को उसका हायर मिले, इसलिए उसने एक टेस्ट के दौरान बीच में आकर मेरे साथ ऐसा किया था। मैं तब ईविल डिजायर से चारों तरफ़ से घिर गया था और बेड़ियों में फंस गया था और धीरे धीरे मेरी सोल भी स्लॉटर किंग में तब्दील होती गई। लेकिन अब जब मेरे ऊपर सी गॉड की लाइट पड़ी तो ये बेड़ियाँ टूट गई और मैं आज़ाद हो गया और साथ ही साथ मेरा ए टेस्ट भी पास हो गया और इसी वजह से मुझे ये डेमन स्वॉर्ड मिली है। लेकिन अब इस सब का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि अब बहुत देर हो चुकी है। टैंग शंग उनकी बातें बहुत ध्यान से सुन रहा था और वो सोचने लगता है कि ये इतने ज़्यादा ताकतवर है कि इन्होंने ग्रैंड सी गॉड मास्टर से लड़ाई कर ली है और इनके पास हाओतियान हैमर भी है। हो ना हो, ये मेरे ग्रेट ग्रैंडफादर टैंग चैन ही हैं, जिनकी सोल पार 99 है। अब वो सीधे उनके सामने ग्रीट करके उन्हें बताता है कि वो टैंग शैन है। वो फिर उन्हें अपना हैमर भी दिखाता है। ये देखकर टैंग चैन बहुत ज़्यादा खुश होता है और अपने पोते को उठाता है। टैंग शैंग कहता है कि अब आप वापस आ गए हो और अब हाओ टैन ट्राइब ने मेरे पापा को जो दर्द और बेइज्जती दी है, अब वो सब खत्म हो जाएगी। अब टैंग चैन टैंग शैंग से हाओ टैन ट्राइब की पूरी कहानी पूछते हैं। टैंग शैंग अब उनको पूरी स्टोरी बताता है कि कैसे मार्शल सोल हॉल के पुराने पोप, जिनका नाम क्वैन जुनजी था, उसने उसकी मॉम पर हमला किया था और फिर कैसे मेरे पापा की ट्राइब ने ही मेरे पापा को बाहर निकाल दिया था और कैसे टैंग शैंग अब यहाँ तक पहुँचा है। ये सुनकर टैंग चैंग को क्वान टैलो पर काफ़ी गुस्सा आता है, क्योंकि उसकी वजह से ही उसके बेटे को इतना सब सहना पड़ा है। उनको इतना ज़्यादा गुस्सा आ रहा था कि आसपास के जितने भी सोल बीस्ट थे, वो उनके ऑरा से मर ही जा रहे थे। अब टैंग शैंग अपने दादा से ट्राइब में वापस चलने को कहता है और ट्राइब को फिर से नंबर वन बनाने को कहता है। टैंग चैंग कहता है कि ट्राइब की जो हालत अब है, उसका जिम्मेदार वो खुद है। अब मैं ट्राइब की मदद करना चाहता हूँ, लेकिन मेरे भाग्य में कुछ और लिखा है। लेकिन तुम अलग हो।
मैं जब तुम्हारी उम्र का था तब मैं तुम्हारे जितना ताकतवर नहीं था और मैं एरोगेंट भी था। तुम्हारे अंदर ट्राइब को आगे बढ़ाने के सारे गुण हैं। अब मुझे कहीं और जाना है और अपने प्रॉमिस को पूरा करना है। अब फिर हमें पास के फ्लैशबैक में बोजाइक्सी को दिखाया जाता है, जो क्वांतालो और तांग शैंग के सामने ये कह रही थी कि जो भी हंड्रेड रैंक को पार करेगा मैं उसी से शादी करूंगी। ये बोजाइक्सी का तांग चैंग के लिए प्यार दिखाने का तरीका था, क्योंकि उसे पता था कि तांग चैन ही पहले हंड्रेड लेवल को पार करेगा। लेकिन इन दोनों ने इस प्रॉमिस को सीरियस ले लिया और तांग चैन ने तो ये वादा कर दिया कि तब तक वो वापस नहीं आएगा जब तक वो गॉड नहीं बन जाता। अब समय बीतने के साथ बोस आइक्सी और क्वान दालो दोनों ने हंड्रेड लेवल पर पहुंचने से पहले ही गॉड लेवल अचीव कर लिया था, जिस वजह से वो बोस आइक्सी को नहीं पा सका। वहीं दूसरी तरफ तांग चैन लेवल इंक्रीज करने में काफी फंसा रहा और वो ये कभी जान ही ना सका कि बोस आइक्सी ने सिर्फ क्वान तालो के लिए कहा था और वो तांग चैन को प्यार करती थी। इस सब की वजह से वो दोनों हमेशा जुदा रहे। अब फिर यही एपिसोड खत्म हो जाता है।